असलाम अलेकों दियर ग्लास यह आपका dual simplex method का question है जिसमें हमें minimize करना है z को minimize z is equal to 5x1 plus 6x2 subject to these two constraints where x1 x2 greater than equal to 0 for this solution आपको पता है कि dual simplex में जो minimization of z है यह acceptable नहीं होता हमें सबसे पहले इसको maximization z में करवर्ट करना होता है उसके लिए हमें करना यह होगा कि जब हम minimize को maximize में करवर्ट करते हैं तो right-hand side के sign change हो जाते है उसके बाद जब यह constraints है आप देख रहे हैं तो इसमें greater than वाला जो case है constraints का वो नहीं होना चाहिए इसमें less than वाले constraints होने चाहिए और greater than को less than में converge करने के लिए दोनों size में minus 1 से multiply गिया जाता है यह हमारी requirement है due simplex method की वो चीज़ हमें मिल जाती है उसके बाद as usual हमें slack variables इसके में introduce करवाने हैं और x1, x2 तो variables मौजूद हैं पहले से लेकिन s1 और s2 introduce करवाएंगे maximization वाले जो हमारे पास एक function है यह उए qeqeishan है इसके अंदर B s1 और s2 और उसके बाद वो जो हमारे पास यह constitution है यह वाले डियाभाएंग लूद करवाले पास आधिवाले द्री तो उसके बाद और सुच्च्च्च्च्च्च्च्च्क।